ताजा खबरों के लिए कुनाक न्यूस को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाएं प्रेकी न्यूस में बगुन टाका मंत्री मोजी पाड़े का का न्यूस अपनी चक पटा पटा का पटा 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 खा खबर दर खबर पहुचे आपके घर देखे न्यूस ये फूरा चहे नियूस अब आइंटर्वियूस फ्रेश न हख विदाओ एक्सक्यूस So tune in, keep watching, keep watching पूरे शहर की बाते अपना शहर, अपनी बाते सुबह शाम हर रोज हम आपके लिए लाते कोनार्क, अपना शहर, अपनी बाते सेंटर्ल पुली स्टेशन ने चोरी के एक मामले में इंदोर से एक आरोपी को गिरफतार किया है पता चला है उस आरोपी से कई माल भी बरामत हुआ है आये देखते हैं इसे के उपर एक खास रिपोड़ इसको अटक किया है और दो दिन का PCR हो उन से लिया है उनके पास से चोरी हुआ माल दो लैपटाप और एक आपल कंपनी का मोबैल जब्त किया है ये इसकी कुछ हिस्ट्री वगरा है क्या ये आरोपी की? और तपास में हम देख रहे हैं उसका कोई रिकॉर्ड है क्या आप देख रहे हैं कि किस तरीके से उल्लास नगर के हर चोराय की तस्विर एक जिसी दिखाए देती है हर चोराय पर ट्रैफिक जैम की समस्या रोजाना एक जैसी बात है अब आप देख रहे हैं कि श्रीडाम चोक पर कैसी ट्रैफिक जैम लगी पड़ी है और इसी तरीके से इगल होटेल फरनीचर मार्केट के चोक की हालत लगभग एक जैसी है गंटों तक ट्रैफिक जैम में फसे लोगों का हाल कैसा होता होगा इसका अंदजा भले बाती लगा सकते है ट्रैफिक जैम के असली वज़ा यह होती है कि दुकानों के आगे गाडिया बेतर्धी तरीके से पार्क कर दी जाती है और फुटपात ओपर दुकाने खुल जाती है जल्दी के चक्कर में दूपई या भान कई से भी घुस आते है और ट्रैफिक जैम का मुख़ कारण बनते है हमारा सभी शहर वासियों से निवेदन है कि याता यात के नियमों का पालन करे अपनी गाडिया नो पार्किंग में पार्क ना करे लाइन में खड़े खड़े बेवजा होन ना बजाए उल्लासनगर महानगर पालिका ने सफाई कर्मचारों के लिए जात शिविर का आयोजन किया गया है लाइन्स क्लब ऑफ उल्लासनगर और अखिल भारतिय कॉंग्रेस का भी सोजन में आये देखते हैं लाइन्स क्लब ऑफ उल्लासनगर में यूमसी कोवड़ वेरियर का स्वागत किया है हमने आज हमारे यहां पे मार्च महीने तक सभी किसम के विशेशग्या आते थे और सभी का टाइमिंग का हमारा टाइम टेबल भी छपा हुआ है यहां का हल्प लाइन नंबर भी है तो कोरोना में सब डिश्टर्ब होने के वाज़े से हमने अक्टोबर महीने से यह रिस्टार्ट किया है जिसमें अभी हमारे और्थोपेडिक जो है शाम को 5 बज़े से 6 बज़े तक डेली आते हैं इसकीन के स्पेशलिस्ट सोमवार को साधे-4 से 5 पाँच आते हैं आखों के डाक्टर भी सोमवार को साधे-4 से वाड़े-5 तक आते हैं उसके अलवा दस रुपए में जनसेवा टीनिक अमने चालू की है जिसमें MD डॉक्टर आपके बॉडी की पूरा परिक्षन जो आपको तकलीफ है वो सुनते हैं वो चेक अप के लिए आपको यहीं पर हमरे यहां डागनॉस्टिक सेंटर है एक्सरे सेंटर है दांतों का दवा साथ से हो रहा है वो आगे भी अच्छा ही होगा हम लोग तुरंत सभी डाक्टरों से संपर्क में हैं लेकिन कोविड पूरी तरह से समापना होने के कारण कई स्पेशलिस्ट कल्यान से डंबोली से नहीं आ पा रहे हैं हम लोगों की पूरी कोशिश रहेगी के डिसमबर के अंत तक हम सभी किसम के स्पेशलिस्ट डाक्टरों को यहां पे समय और वीकली टाइम टेबल लगा के हम सभी को बाटेंगे फिलाल हमारे पास जंसेवा क्लिनिक दस रुपे में चालू है जेनरिक स्टोर है वो 50% डिसकौंड में चल रहा है दातों का दवा खाना में दो मश सभी मास्टर डेंटल सर्जन डाक्टर स्निहार ओडा उस सुबह 10 बजे से शाम को 10 बजे तक हमेशा अवेलेबल रहती हैं डागनॉस्टिक सेंटर में बलड चेक अप यूरीन चेक अप यह सभी हमारे यहां डिसकाउंडेड रेट में है तो आप एक बार अवश्य उसका ए देखिए और कोरोना काल में जो लोग बच गए हैं उनके लिए संदी है अपनी नियमित दो-तीन मेने में एक बार चेक अप जरूर करवाएं लंबे समय से जो है मनपा के करमशारी कोरोना काल में भी देखे तो काफी जो है उन्होंने शहर के लिए सेवा की लोगों की जान क के लिए सेवा की तो आज किस प्रकार से लोइंस क्लब में जो इनके अट पाशने शिवीर का जो है आज जिन किया जाएगा कोरोना काल में सबसे पहले तो जो सफाही करमशारी यह वास्तविक्ता में कोरोना युद्धा है और इन्होंने पिछले छे महिने में दिन रात एक करके काम किया है एक दिन की भी कभी भी इन्होंने छुटी नहीं आउकाश नहीं लिया है और कॉरोना से जो पेशेंट वादित होते थे उन लोगों की सेवा जो है यह सफाई करमचारी करते जिसल्पी सेंटर थे उतने सेंटर के अंदर joh तो यह उनकी सेवा में यह लगे हुए थे और दर्मियान में जितनी शहर की सफाई के अंदर जो सफाई करमचारी थे वह वास्तुएक तब उस समय जो है एक घर से एक आदमी निकलता नहीं था लेकिन इन लोगों को बिना किसी प्रकार के जितना उन्हें साहित्ते देना चाह ते हुए भी इननोंने जो है बाहतदूरी से समाच की सेवा किये और नागरीकों की सेवा किये अब हमने अखिल वारतिय सफाई मेर्दूर कॉंग्रेस और लाइन्स क्लब उलास नगर इनोंने मिल करके और यह एक हमने आयोजन किया है यह मेडिकल कैम का कि सबसे पहले जो ल की जो है चेक अप किया जाए लेकिन वो उसमें थोड़े पीछे रह गए उसका खेज जो है वो तमाम करमचारियों को जरूर है लेकिन हमने उसकी प्रतिपूर्ती किये और लाइंस क्लब का साथ लेकर के अकिल भारतिय सफाई मजदूर कॉंगरेज जो सफाई मजदूरों की यूनेन है उन्होंने एक नमबर से लेकर के तो पांच नमबर तक करिबन जो है साड़े बारा सो से ज्यादा जो सफाई के नमचारी है इनका पूर्ण वाड़ी का जो है मेडिकल चेक अप करवाने का आज से सुरुआत हुई है आज लाइंस क्लब के अधिकारी सफाई में इस वाड के नगर से वक और माजी जो है सभागरे नेता राजंदर चौदरी भी आय थे तो अच्छी तरीके से यह जो कारिक्रम है आज से हमने सुरुआत की है मैडम अतिरिक्त आयुक्त जो है मैडम करोना जुई कर उन्होंने हमें बहुत कोप्रेट किया है हम लोग ल अन्होंने हमें कोप्रेशन किया है इसलिए हम उनका भी ते दिल से सुक्रिया आदा करते हैं और उसी के साथ साथ हमारे इस वाड के जो आरोग्या निरिक्षा के रविंद्र भेनवाल और उनके ही साथ में जो विजय भेनवाल इन लोगों का यह कारेक्रम को लेने में और हमारे साथ में महिला विंग की भी हमारी अद्यक्षा है कम्रेश उजयनवाल है और युद के विंग के लोग है हमारे जिल्ला के अद्यक्षा है अडांगले जी आशे रमजिता के हमारे साथ यहाँ जो लाइन्स क्लब के लोग है इन लोगों का भी हमें सही होग है पानी के लीकेज और पेजल की गंबिर समस्याओं से लोगों को जूजना पड़ता है इस पर हमने मुलाकात लीप शूशन नेता दनन जे बोड़ारे से आए देखते हैं क्या है उनका कहना पानी की लाइने जाती है वो दुरुस्त नहीं की गई है आप उसका नतीजा देखते होंगे कि पानी के लिकेज भी है पैनल नंबर जो कि जहां से आपका प्रवाग आता है हमारा डा सेक्षन हो या चानमरोटी कई जगों पर जो है इस तरीकी की दिक्कत आती है तो इन चीज़ों किस तरीके से पानी पूरड़ा विवाग से मिलकर जो है दुरुस्त किया जागा क्योंकि एक और जो टेक्निकल चीज़े लोग चोरी करते है पानी वो लाइन और उसके बाद यह वेस्टेज यह काफी जो है असर करता है शहर में अब ही जो फ्लो मिटर का जो कमपनी है उनको मैं परस्टन ही गोला कमिशनर साब जो अभी तक समझ या समझ में नहीं आ रहे थी पिछले 20 दिन से लोगों को चार नमर के लोगों को पानी ने 20-25 दिन एक मेने के उपर हो क्या एक दिन आता है दूसरे दिन नहीं आता है तो लेडिज भी हमको पुछते क्या जादू किया है इसमें प्रशासन हम नाम नहीं रखेंगे लेकिन प्रशासन एड्मिस्ट्रेशन के पास हैंड्स ही नहीं है एक बीएस पार्टिल है वो रिटार्ड रहेजा ठाकरे और वानकेडे जिस डिपार्मेंट में 10-10 बारा-बारा इंजिनियर्स रहते थे जए फिर मेकानिकल है एलेक्टिकल है और बाकी सिविल वाले वाटर सपले वाले और एग्जिकूट्व इंजिनियर सिट इंजिनियर उनके आज तीन इंजिनियर काम कर रहे हैं यह एक रिटार्ड और इतना लोड है इसकी वज़े से कुछ सोचने कंफ्यूस थे तो उनको बिठा के जो जुने यहां से गए है जो रिटार्ड हुए उनको भी बुलाया उन्चे मिटिंग की हम लोगों ने और फिर फ्लो मेंटर मंगा के यह जो पॉइंट लोकेट किया कि कहा प्राब्लम हो सकता है वैसा है पुरी शेर में हमको में डिस्ट क्लब में आना है तो उतना पानी उधर आना काई होँ इसत्रीक इस तरिक कर हूंसे मेरा कंजेफ्ट है कमिशनर और अइडिशनर कमिशनर के पास बैटने के बननेगे सब को गलत है मैं सभी आपके माध्यम से सभी जनता को सभी नगर्शयों को विनति करता हूँ एडिमिस्ट्रेशन इसमें काम करेगा अगर हम अगर दखलाना जीक देंगे इसमें गलत तरीके से मेरे वाड में 24 गंटा पानी चाहिए बागी सब पैसे रहे तो ये शहर के लिए गलत जा ये खेरगे फिर हमारे पीछे वाला वाई से ही करेगा. आपने जो है कुछ मांगे की है, कुछ प्रशासन से जो है इसके बारे में विचार विमक्ष करना चाहिए, ऐसी बात है, जाना चाहेंगे किस तरीके की राय है, किस तरीके से जो इसे लाव हो सकता है शहर के नागरिकों को. ये बात काफी पुरानी है, लगबख देड़ दो साल पहले, जबी श्री दिपक सावंत जी उस समय के एल्थ मिनिस्टर यहां आये थे, कामगार आस्पिटल का जो प्रोजेक्ट है, उसका भूमी पुजन करने के लिए, तो क्योंकि वो मेरे वाड में पढ़ता है, तो मुझे भी वहां बुलाया गया था, और डाक्टर श्रीकांग चिंदेजी, एकनाच चिंदेजी वगेरा गणमानी वक्ती वहां उपस थे, तो मैंने उनको पत्र देकर एक मांग की थी, वो मांग इस तरह की थी, के सेंटरल ह हं अउस्पिटल में 200 से जादा बेड अवेलाबल हैं, और 100 बेड, कामगार थार के उसपिटल में और 100 बेड गवर्मेंट मेंटरी ठाच पिटल उलास नगर क्यार में हैं, मिनीमूम केटेगरिया यह है के, मेडिकल कालेज बनाने के लिए 200 बेड की हास्पिटल में उससे ज available नहीं हैं दवाईयां available नहीं है डॉक्टर नर्स अविल अविलबल नहीं हैं और यहांपर इस तरह कर्जत उस तरह कसारा के गिरामिनपटे से भी सबी लोग यहां रिभर् किये जाँ ने तो मेरा यह सुझाओ था कि यह मेडिकल कालेज का दर्जा देने से वहां पर जो शात्र मेडिकल की पड़ाई और नर्स के कालेज से उने से नर्स की पड़ाई करने को जो बच्चे आएंगे वो बच्चे पेशन की शेवा भी करेंगे उनका खयाल भी रखेंगे और अपना ज कि जो रहने वाले हैं इस तरफ कर्जत उस तरफ कसारा तक उनको भी बिलेगी तो वो उन्होंने मुझे बोला था कि यह बहुत अच्छा आपका सुजाव है इसके उपर उनोग ध्यान देंगे लेकिन बाद में उनकी गवर्मेंट चेंज हो गई यह लेकिन हो गया और कोनार्क अपना शहर अपनी बाद उल्लास नगर चार प्रभाद गाडर परिसर पानी की टाकी के यहां कुछ गंजेडियों और गरदुलों का जमाउड़ा लगा रहता है पता चला है कि वहां के रस्तों पर लाइट की भी काफी समझ से हैं वहां से गुजरने वाले लोगों को काफी परिशानियों से भी जूजना पड़ता है आइए देखते इसी के उपर इखास रिपो सवागाओ यहां पर रहते हैं क्या दिककत कभी हूई आसपास में चोरी की गटना शौरी गटना है में हमारे एरिया में तो नहीं लेकिन कहीं जाते है Su यह पोस्टन में लगता है क्योंकि काफी अंदेरा रहता है यह तो उसके वज़े से लगता है कभी किसी ओको देखा होगा मतलब ऐसे थोड़े लड़के रहते हैं थोड़े इरिया के तो थोड़ा उनसे लगता है सेफ नहीं लगता है यह अरिया में आपने यहां पर आते जाते देखते हैं यहां पर अधिया नहीं हुआ पहले वादा विगदो बार लगत आधे होती रहती है होती रहती है आपको सुमचाना ता इदर नौग मैदन नहीं के बाद तो इस जगा से रोजा ना चाने आपका अच्छा यह कंडर को आप देखे रहा है कि आने जाने के लिए शाम को बहुत तकलीफ देता जैसे के फाल्टू लोग खड़े हो जाते हैं तो हमको आने जाने में बहुत दिक्कत होती है जैसे आम लोग अभी आप देखे रहे हो कि अभी खाली है शाम को आप खुद आके देखोगे तो यहां पे फाल्टू गिरी बहुत जादा होती है पुलिस ने लूट मार और चीना जप्टी के आरोप में दो लोगों को गिरफतार किया है आये देखते हैं इसे के उपर एक खास रिपोर्ट एक विक्तियु को लूटने के इरादे से चोरों ने किया उस पर जान लेवा हमला रास्ते पर जा रहे अफजल अंसारी को प्रवीन चोहान और विकास टेम भेरे ने लूटने की इरादे से किया जान लेवा हमला जिसे कल्यान की महात्मा खुले पुलीस ने पकड़ लिया है पीडित उलास नगर का रहने वाला है जो कल्यान में काला तलाव के पास बन रही एक इमारत में काम करता है यह गटना रविवाद शाम साड़े च्छे बजे की है दोनों आलोपियों को जेके शिंदे और विजे भाले रावने डून निकाला है कोनार्क अपना शहर अपनी बात वाइरल ट्रेंड्स जो बदल दे आपकी सोच हां मेटा कितनी होगी भुक बाबजी पस थोड़ी सी आती है भुक अभी तर किसमें से क्या सबग निकाला है बाबजी भुक का तो मेंपुट ही है कि जो आप 18 साल की एं पोटेते हैं वर अपनी मर्जी के मौलिक उते हैं तो चैंवाबजी यह ऐसा ही है आपने भी ऐसा किया है नहीं दो बेता मेरा खाल मेरा भास्राट साल को भी ज्यादा हो चुकी है और अब रहा हमने तो कभी ऐसा नहीं सोचा और यह बुक किसी मगर्बी मुसानिफ की है, जी वाओ जी, उनके मुश्य में इंडेपेंडनस का मतलब है, कि अपनी फैमिली से कट जाना और सब कुछ अपनी मरदी से करना, लेकिन हमारे हैं इंडेपेंडनस का मतलब थुरा मुखलिफ है, बच्चों में खुद ही आ जाती ह वो कहते हैं मैं अपना खुद करूँगा और अपनी फैमली को भी पालूँगा यह सोच आ जाती है और मैं आपको एक मिसाल देंके बताने कोशिश करता हूं यह पौदा पकड़ो यह देखो मिसाल के तोर पे यह पौदे में यह पत्ते लगए में ना पत्तों की ताकत और यह पजिए फैमिली आधे हहें यह जैसे मिसाल के दोर पे हमारी ऐसम Talent है मैं और आपके चाचु मुक्टलिफ काम परते हैं इंडिपेंडिंडी और लेकिन वारी एक है उस.... चॉष्य है उसी में ताकत है उसी में बरकत है जी बाब जी तो इंसान के अपनी मर्जी है को उसको क्या चूज करना है अब जिन मौाशरे की बात कर रहे हो यहां पे हर इंसान काम करता है और हर इंसान परेशान है आज भी वो मौाशरे खुश हाल है जहां family इकटी रहती है वहाँ बरकत है ताकत है स्वाइस इंसान की अपनी है आखर में नतीज़ा उसको खुद बहुतना है जी बागरी कोनार्क अपना शहर अपनी बात तो यह दिया आज की उच्छास ख़बरे फिर से एक बार मिलेगे नई ख़बरों के साथ तब तक के लिए आप बने रहे हैं कोनार्क न्यूस के साथ और अगर आपके पास कोई न्यूस हो तो नीचे दियो और नंबर पर आप हमें संपर्क कर सकते तब तक के लिए मैं रहता हूँ आपकी रजा देलेवा कर दो तक कर सकते तब देलेवा कर दो आपके फ्यास तक कर दो नीचे मैं कर दो तक कर प्सक् local impression खन् וक में रहता तक कर दो आपके लिए मैं कर दो दोर्ख खन्यूस प्रोंड्ड है कर दो दो नहां प्रूम प्राइब करते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो आखा दो कर दो कर दो कोनार्क अपना शहर अपनी बात कर दो कर दो का दो झाल झाल झाल